एक बार की बात है भगवान शेव और मापार्वती आपस में वारता लाप कर रहे थे तभी वहां भगवान गणीशी आजाते हैं क्या बात है माताश्री पिताश्री आपने मुझे बुलाया पुत्र गणीश तुम्हारी माता तुम दोनों भाईयों के विवाह की चिंता कर रही है वो चाहती है कि तुम दोनों भाईयों का विवाह शिग्र हो जाए हे माताश्री हे पिताश्री आप मेरी और से बिलकुल भी जिस कारण से मेरे माता पिता चिंता में पड़े हैं, मैं वो कारण ही समाप्त कर देता हूँ, मैंने ये निरणय कर लिया है कि मैं विवाहा नहीं करूंगा। इतना कहकर भगवान गणेश वहां से चले जाते हैं। देवी पारवती, तुम्हें दुखी होने की कोई अवश्यक्ता नहीं है, सब कुछ समय पर छोड़ दो, समय अपने आप सब कुछ विवस्थित कर देगा, और देखना, तुम्हारा पुत्र गणेश एक दिन विवाह के लिए अवश्य मान जाएगा। उधर भगवान गणेश वन में तपस्या करने के लिए चले जाते हैं। भगवान गणेश ध्यान मगन थे, तभी वहाँ पर देवी तुलसी आ जाती हैं, और भगवान गणेश के विचित्र रूप को देख कर वो बहुत प्रभावित होती हैं। वो साधना में लीन भगव भगवान गणेश के ध्यान को भंग करने लगती हैं, जिससे भगवान गणेश का ध्यान भंग हो जाता है। आपसे विवा करना चाती हूँ। भगवान गणेश जी ने देवी तुलसी जी से विवा करने के लिए मना कर दिया। इस बात से तुलसी जी क्रोधित हो गए। क्रोधित हो उन्होंने गणेश जी को श्राब दे दिया। तुम आज शादी करने से मना कर रहे हो और एक समय आएगा जब तुम्हारी दो शादी होगी और दो पत्नियों के साथ तुम अपना जीवन व्यतीत करोगे। तुलसी जी के श्राब को कुछ समय बीता तब तक भगवान गणीश की भी विवाह करने की इच्छा होने लगी। लिकिन उस समय कोई भी देवी देवता अपनी पुत्री का विवाह भगवान गणीश से नहीं करना चाहते थे। उनमें विग्न उत्पन करते रहते थे। जिसमें उनकी मदद उनका वाहन मूशक करता था। मूशक गणीश जी के आदीश पर देवताओं के विवाह के मंडब को नश्ट कर देता था। और ऐसे में उनकी शादियों में अर्चने पैदा हो जाती थी। सभी देवी देवत का घबरा गए और परिशान होकर भगवान शिव और माता पार्वती के पास पहुंचे। के बाद सभी देवी देवता ब्रह्माजी के पास गए और अपनी समस्या बताई। इतना कहते ही भगवान ब्रह्माजी ने योग सी दो पुत्रियों को उत्वन्न किया और उनका नाम रिधी सिध्धी रखा। मैंने तुम दोनों को जिस उत्वन्न किया है वो तुम दोनों को सदैव स्मरण रखना है। रिधी सिध्धी तुम दोनों पुत्रियों को ध्यान रखना है कि जब भी भगवान गणेश किसी देवी या देवता के विवाह में विघ्ण डालने लगे। उस समय उनका ध्यान किसी और विशय पर केंद्रित कर देना ताकि गणेश जी की वज़ा से विवाह में विघ्ण ना आए। जी प्रह्मदेव हम आपकी इस बात को सदैव स्मरन रखेंगे। ब्रह्मदेव आपने जो कारे हमें करने के लिए उत्पन किया है। हम उस कारे में अवश्य सफल होंगे। इसके बाद ब्रह्मदेव रिध्धी सिध्धी को लेकर गणेशी के पास पहुचे। भगवान गणेश मैं चाहता हूँ आप मेरी दोनों बेटियों रिध्धी और सिध्धी को शिक्षा का ग्यान दीजिए। ये तो मेरा अहो भाग्य है ब्रह्मदेव मैं इन दोनों को शिक्षा अवश्य दूँगा। ब्रह्मदेव के कहने पर भगवान गणेश रिध्धी सिध्धी को शिक्षा देने लगे। एक दिन जब भगवान गणेश रिध्धी सिध्धी को ग्यान की बाते समझा रहे थे। तब ही वहां उनका वाहन मूशक आ जाता है। प्रणाम प्रभू मैंने पता लगाया है स्वर्ग लोक में फिर किसी देवता का विभा होने वाला है मुझे आज्या दीजिए कि मुझे क्या करना है प्रभू मुझे ये प्रश्ण समझ नहीं आ रहा कृप्या करके मुझे इस प्रश्ण को भली भादी समझा दीजिए कुछ समय तक इसी तरीके से रिद्धी सिर्धी गणेश जी का ध्यान दूसरे विश्यों पर लगाती रही एक बार गणेश जी की नजर अपने वाहन मूशक पर गई प्रभू मैंने आपको कई बार स्मरण कराने की कोशिश की पर रिद्धी सिर्धी आपका ध्यान अपनी ओर के इंद्रित कर देती थी और आपके आदेश के बिना मैं कोई कारे नहीं कर सकता प्रभू इसी कारण सभी देवी देवता इसी भी विग्ण के बिना अपने विवा को संपन्न कर रहे हैं भगवान गणेश को ध्यान आया कि रिधी सिद्धी की बातों में लगकर सभी देवी देवताओं का विवा हो गया और वो अविवाहित रह गए तो उने बहुत क्रोधाया इसका पता लगने पर भगवान ब्रह्मा जी रिधी सिध्धी के साथ गणेश जी के समक्ष प्रकट हुए हे गणेश आप अपने क्रोध को शांत कीजिए मैं आपके समक्ष अपनी दोनों पुत्रियों रिधी सिध्धी के विवा का प्रस्ताव लेकर आया हूं कृपया करके इसे स्विकार कीजिए भगवान गणेश ने ये प्रस्ताव स्विकार किया इसी के साथ देवी तुलसी का श्राप सच साबित हुआ भगवान गनेश के दो विवा हुए और उनकी दो पत्निया रिधी और सिर्धी हुई जिनसे उनके भविश्य में दो पुत्र, शुब और लाब भी हुए साथ ही एक पुत्री यानि देवी संतोशी भी हुई आखिर वो दिन आही गया जिसका सबको बेसबरी से इंतजार था शिव पार्वती के विवाह का शुब दिन यानि के शिवरात्री का पावन दिन वरवधु दोनों पक्ष इस विवाह को लेकर उच्छाहे थे देवी पार्वती की हल्दी लगने की रस्म आरंब हो गई थी स्वर्ग लोग की सभी देवियां, अपजराएं, सखियां पार्वती को हल्दी का लेप लगा कर अपना अशिर्वात प्रदान कर रही थी पार्वती ये आपके विवाह का जोड़ा महरानी ने भिजवाय है, देखिये कितना सुंदर है सच मच, देखो पार्वती कितना सुंदर विवाह का जोड़ा है इस पर तो जड़ाओ हीरे और सोने की कड़ाई है महरानी ने कहा है, बारात के आने से पहले पार्वती को तयार करना है जया विजया, अभी बारात आने में कितना समय बाकी है अभी तो कुछ समय बाकी है पार्वती तब ही देवी लक्ष्मी और देवी सरस्वती भी कक्ष में आ जाती है देवी पार्वती, ओहो, महादेव से मिलने की इच्छा में प्रतिक्षा के ये पल काटना कटिन हो रहा है देवी लक्षमी, आप भी इने की तरह मुझे सताने लगी अच्छा-च्छा ठीक है जया विज्या, सर्वप्रतम पार्वती की हल्दी की रस्म होगी ततपशात पार्वती स्नान करके सोला श्रिंगार से तयार होगी हाँ, ये देखो भिन भिन प्रकार की सुगंधित खुश्बू से परिपूर्ण ये हल्दी का ले उधर शिवजी तो भोले भाले थे उन्हें कौन बताए कि दुल्ह कैसे तयार होगा उन्होंने अपने पूरे शरीर पर भस्म लीप ली और सभी शिवगंटों ने उस रूप में ही देखते आये थे उन्होंने शिवजी के उस रूप की बहुत प्रशन सकी शाम के वक्त शिवजी की बारात निकलने शुरू हो जाती है इस बारात में देव, दानव, भूट, नाग, नागिल सब बाराती बने उधर देवी पार्वती भी सोलश रिंगार करके तैयार हो चुकी थी बारात आगे, चलो, सब देखने चलते हैं पार्वती, महादेव ये कैसा हुल्या बना कर आ गए हैं भूट, प्रेद, विशाद, संग लिये, मानो ऐसे ही चले आए हैं, मैं तो उनके सामने नहीं चाओगी, डर के मारे तो मेरे हाथ पाओ काम रहे हैं मा, आप चिंता मत करो, मैं महादेव को समझाती हूँ जब मैंनावती ने महादेव की आर्थी उतारने से मना कर दिया, तो स्वयम पार्वती जी महादेव को समझाने उनके पास गई ठीक है पार्वती, यदि आपकी यही इच्छा है तो हम ऐसा ही करेंगे पार्वती की बात को मानते हुए महादेव तैयार होकर बहुत ही सुन्दर दुलहे के रूप में सबके समक्षाते हैं रानी मैनावती महादेव के उस रूप को देख कर बहुत खुश होती है इसके पश्चात वर्वधु दोनों की वन्शावली खोशित की जानी थी एक राजा के लिए उसकी वन्शावली सबसे एहम चीज होती है जो उसके जीवन का गौरव होता है तो पार्वती की वन्शावली का बखान खूब धूमधाम से किया गया फिर पार्वती की पिता हिमवान ने शिव से अन्रोद किया महादेव कृपे आपने वन्श के बारे में कुछ बताईए आप शुन्य क्यों हो गए कुछ तो बोलिए अब पार्वती ये महादेव चुक्यों बैठे हैं समाज के लोग कुलीन नजरों से हमारी और देख रहे हैं राजा महाराजा और पंडेत सब में फुसफुसाहट शुरू हो गई है जब वधुपक्ष के सभी पंडेत और राजा शिव जी की और घ्रिना से देखने लगे तो नारद मुनी ने देखा भगवान शिव मौन अवस्था में आ गए है नारद मुनी से रुका नहीं गया और वो सभा के बीच अपनी वीरा के तार खीच कर ध्वनी उत्पन करने लगे नारायन नारायन नहीं इनके माता पिता ही नहीं है इनकी कोई विरासत नहीं है इनका कोई गोत्र नहीं है इनके पास कुछ नहीं है इनके पास अपने खुद के अलावा कुछ नहीं है हम ऐसे लोगों को जानते हैं जो अपने पिता या माता के बारे में नहीं जानते ऐसी दुर्भाग्य पूरन इस्थती हो सकती है मगर हर कोई किसी ना किसी से जन्मा है ऐसा कैसे हो सकता है कि किसी का कोई पिता या मा ही ना हो क्योंकि महादेव स्वयम्भू है इन्होंने खुद की रचना की है इनके ना तो पिता है न माता इनका ना कोई वंश है ना परिवार ये किसी परमपरा से तालुक नहीं रखते और ना ही इनके पास कोई राच्चे है इनका ना तो कोई गोत्र है और ना ही कोई नक्षत्र ना कोई भग के शाली तारा इनकी रक्षा करता है ये इन सब चीजों से परे हैं ये एक योगी है और इन्होंने सारे अस्तित्व को अपना एक हिस्सा बना लिया है इनके लिए सिर्फ एक वंश है ध्वानी अस्तित्व में आने वाली पहली चीज थी ध्वानी इनकी पहली अभिव्यक्ती एक ध्वानी के रूप में है ये सबसे पहले एक ध्वानी के रूप में प्रकट हुए उसके पहले ये कुछ नहीं थे, यही वज़ा है कि मैं ये वीना के तार खीज रहा हूँ देवर्शी नारत ने जब भगवान शिव के अस्तित्व की व्याख्या की तो वहाँ उपस्तित पूई सभा शिवची के चर्णों में नतमस्तक हो गए राजा हिमवान को भी अपना उत्तर मिल गया था देवी पार्वती भी आज अपने उपर गर्व कर रही थी सभी महमानों के लिए धेरों पक्वान का प्रबंध था सभी बाराती भूजन खाने में व्यर्थ थे महादेव मेरा तो हिरदय बोल रहा है आज पूरे ब्रह्मान्ड मैं निर्थे करूँ तो देव किस बात की है नंदी आज तो पुरा विश्व निर्थे करेगा देवी पार्वती आप देख रही है न ये सब आज कितनी प्रसन्त है हाँ प्रभू आपकी ये भक्तगर मन मौजी होकर अपनी प्रसन्ता भिखेर रहे हैं सब लोग मिलकर भोजन का आनन्द उठाते हैं उसके पश्चाद मा पार्वती की विदाई का समय आ जाता है और वो अपने माता पिता से गले लगकर रोने लगती है पुत्री तुम्हें संसार की सारी खुशियां मिले मेरा अशिरवाद सदैफ तुम्हारे साथ है महादेव जाने अंजाने हमसे कोई भूल हुई हो तो शमा कर दीजिएगा पार्वती अब तुम बहादेव की अर्धांगिनी है अपने बती के हर सुद्दुक में तुम इनका सदैफ साथ देना मापिता जी आप भी अपना खयाल रखना राजा हिमवान पार्वती पर पहला हक आपका है इसलिए निसंगोच आप कभी भी पार्वती को मिलने आ सकते हैं और पार्वती भी आप दोनों से बिना मिले नहीं रह पाएंगी इसलिए पार्वती आप जब चाहें अपने माता पिता से मिलने आ सकती हैं राजा हिमवान रानी मैनावती और समस्त अतिथियों का अशिरवात प्राप्तिकर देवी पार्वती भगवान शिव के साथ खुशी-खुशी अपनी ससुराल विदा हो जाती हैं पंडित जेठा नंजी भगवान भूले नाथ के बहुत बड़े भगत थे वो वारांसी में रहते थे शिव मंदिर में एक पुजारी के पत-पत वो कई वर्षों से सेवा कारे कर रहे थे शिव पुरान, शिव रत, उद्यापन, शिव चालिसा और शिव भजन केर्टनादी की पूजा बिधी का कारे वो भली भाती संभालते थे अरे पंडिर जी, आज आप बड़ी सुबह सुबह ही तयार हो गए सुशीला, आज किसी के घर में सावन सुमवार की पूजा है तो वो शिव पुरान का पाठ करवाना चाहते हैं इसलिए मंदिर में पूजा कारे करके सिधा उन्ही के घर चला जाओंगा आने में शाम हो जाएगी पंडित जी शिव मंदिर में पूजा करके उन लोगों के घर पहुँचते हैं जहां शिव पुरान का पाठ करवाना था पूजा की तयारी के बाद वो भगवान शिव के लिए एक आसन लगाते थे और उसके सामने एक त्रिशूल और डम्रू स्थापित करके पूजा शुरू करते थे ये जेठानन्द पंडित जी का नियम था अरे ये पंडित जी पूजा से पहले एक आसन ये त्रिसूल और ये डमरू के उस्थापत करते हैं भई जेठानन पंडित जी से जब भी पूछते हैं वो यही कहते हैं कि जब वो पूजा करने लगते हैं तो स्वयम भगवान शिव उनकी पूजा सुनने के लिए इस आसन पर विराजित होते हैं ये तो श्रद्धा भाव है पंडित जी का तभी तो विश्वास के साथ ही आसन लगाते हैं है कि नहीं पंडित जेठानन्द पूजा करवा कर घर आ जाते हैं आ गए आप चलो भूजन कर लो अब कल से तो आपको मंदिर में भी समय लगेगा शिव मंदिर में भक्तों की भीर लगनी शुरू हो जाएगी हाँ, कल शिवरात्री है तो सभी कावड़िये शिवलिंग पर जला भिशेक करेंगे दूर दूर से शिव मंदिर में लोग पूजा करने आते हैं भक्तों की भीर रहीगी कल तो अगले दिन पंडित जेठानन्द सुबा सुबा मंदिर पहुँचते हैं ये प्रभू शिव शंकर का आसन बिछा देता हूँ फिर पूजा आरंभग करूँगा पंडि जी कोई बहुत पहुचे हुए महराज शिव मंदिर में दर्शनों के लिए आ रहे हैं उनके पीछे भक्तों की भीर भी है आईए महराज आईए आज शिवरात्री के पावन अफसर पर इस मंदिर की शोभा बढ़ाईए स्वामी महराज की शबका कल्यान हो पहले हम मंदिर में थोड़ी देर विश्राम करना चाहेंगे अच्छा तो ये आशन हमारे लिए बिछाया है अती सुन्दर अती सुन्दर ख्षमा कीजिए स्वामी महराज ये आशन तो मैं भोलेनात के लिए सजाता हूं वो मेरी पूजा में अपनी हाचरी देकर उसे संपूर्ण करते हैं मूर्ख कभी भगवान भी ऐसे आशन पर आकर बैठ जाएंगे ये असंभव है ये तुम्हारा पागलपन है मेरा विश्वास है जो कई वर्षों से मैं ये आशन बिछाता हूं और मुझे पता है भगवान शंकर सदैफ मेरी पूजा में इस आशन पर विराजमान होते हैं अच्छा तो फिर प्रमानित करके दिखाओ पंडित जी कि सच में भगवान शंकर इस आशन पर बैठते हैं स्वामी महराज भगवान में आस्था और विश्वास ही हमारी पूजा को सफल बनाता है इधर उधर की बातें मत करो पंडित जी मुझे प्रमार दो कि इस आशन पर शंकर महराज विराजित होते हैं मैं भी तुम्हारी भक्ति में शक्ति देखना चाहता हूं कि तुम में भला ऐसा क्या है जो सिर्फ तुम्हारे कहने पर भगवान स्वर्ग लोग को छोड़ कर यहां तुम्हारी पूजा में बैठने आ जाते हैं स्वामी महराज आपको प्रमार चाहिए तो मुझे कल तक का वक्त दीजिए पर मैं कैसे विश्वास कर लूँ कि पंडित जी आप कोई चालाकी नहीं करेंगे अगर आपको मुझे पर विश्वास नहीं है तो आप ये आसन अपने पास रखिए और कल जब मैं इसे पूजा के समय यहां रखूंगा बस आप इसे यहां से उठा कर कहीं और रख देना आपको प्रमान मिल जाएगा ठीक है यदि तू सच्चा भक्त होगा तो मैं तेरा सेवक बन जाओंगा और यदि तू आसफल रहा तो तू इस मंदिर को छोड़ कर चला जाएगा मुझे आपकी शर्त मनजूर है स्वामी महराज स्वामी महराज को आसन सौप कर पंडित जी घर आ जाते हैं लोग इस विशे में बाते करने लगते हैं पता नहीं भाई अब कल देखते हैं किसकी जीत होगी और कौन हारेगा आ भाई पुजारी जी बरसों से इस मंदिर की सेवा कर रहे हैं उनको विश्वास होगा भगवान शंकर पर तभी तो इतनी बड़ी बात कह दी देखते हैं कल क्या होगा उधर स्वामी महराज अपने एक चेले से बाते करने लगते हैं मुझे पता है ये पंडित बरसों से मंदिर में चड़ रहे दान दक्षिना पर कुंडली जमाय बैठा है अब इस पंडित की सच्चाई सब के सामने लाने का वक्त आ गया है स्वामी महराज आपने बिलकुल सही शर्त रखी है कल इस पंडित का भांडा फूटी ही जाएगा हाँ फिर तो सब लोग आपकी वहवाही करेंगे हाँ पंडित जेठानन भी घर आ जाता है सुशिला पूछती है पंडित जी उसे सारी बात बताते हैं सुशिला आप तो भगवान भोले नात के परम भक्त हो और भोले बंडारी के होते हुए आपको चिंता की क्या वशकता हाँ सुशिला मैंने तो सब कुछ भोले बाबा पर छोड़ दिया है और मैं जानता हूँ वो मेरे विश्वास की लाज जरूर रखेंगे पंडित जी भगवान शंकर को याद करते हैं हे भोले नात हे परमेश्वर कलाब के भक्त की परीक्षा है और मुझे पता है कि आप मेरी साहता सरूर करेंगे अगले दिन पंडित जेठानंद मंदिर पहुँचते हैं स्वामी महराज पहले से ही मंदिर में पहुचे हुए थे आईए पंडित जेठानंद जी आप ही का इंतजार हो रहा था चलिए ये रहा भगवान शिव का आसन लगाईए इसे और पूजा शुरू कीजिए देखें भगवान यहां विराजेंगे या नहीं ओम नमाशिवाए ओम नमाशिवाए हे शिवशंकर यदि मैं सच्चे हिर्दै से आपका नाम लेता हूँ यदि मैंने अपने शिवशंभू की सदैव सच्चे मन से पूजा की है तो मेरे भोले नात आज यहाँ विराजो हे नीलकंट आज यहाँ विराजो पंडित ची शंकर भगवान का स्मरण करके मंत्र चाप कर रहे थे स्वामी महराज तो बस इसी इंतसार में थे कि कब पंडित ची का विश्वास तूटे और वो पंडित ची को जूठा साबित करे स्वामी महराज यदि आपको लगता है भगवान शंकर इस आसन पर नहीं बैठे तो क्या आप इस आसन को उठा कर दूसरी जगह रख सकते हैं अरे इसमें कौन सी बड़ी बात है रुको अभी इस आसन को वहाँ सामने रख देता हूं दूध का दूध, पानी का पानी अभी हो जाएगा अरे ये आसन उठ क्यों नहीं रहा ये तो टस से मस भी नहीं हो रहा ये असंभाव है अरे मैं तो जोर लगा रहा हूं ये आसन उठाना मेरे लिए मुश्किल है तो क्या सचमुच भगवान शंकर इस पर बैठे हुए है तब ही स्वामी महराज को मैसूस होता है जैसे किसी ने उनके हाथ को ही छिटक दिया हूं वो घबरा जाते हैं और पंडिजी से शमा मांगते हैं सब लोग इस शमतकार को देखकर आश्चरे में पढ़ जाते हैं हे महादेव आप सचमुच इस आसन पर बैठे हैं मुझे यकीन हो गया पंडिजी मुझे माफ कर दीजिए आपकी भक्ती जीत गई मैं गलत था आप तो सचमुच भगवान भोले नात के सचे भक्त हो नहीं नहीं स्वामी महराज भगवान शंकर के लिए सभी भक्त एक समान है बस विश्वास और लगन की आवशकता होती है भगवान शंकर ने पंडित जेठानंद का विश्वास तूटने नहीं दिया स्वामी महराज को पता चल गया था कि पंडित जेठानंद की भक्ती में बहुत शक्ती है और वो शक्ती सभी के पास होती है बस उसमें श्रद्धा का दीपक जलाने की जरूरत होती है